सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो आज मैं लेकर के आई हूँ बहुत ही डिफरेंट टाइप का वीडियो आप सबके लिए, जिसके लिए आप में से बहुत सारे फ्रेंड्स हमेशा मुझसे पूछते हैं। तो सोचा कि आज इसके ऊपर एक वीडियो शेयर कर दूं। इससे पहले भी मैंने दो साल पहले लगभग अपने कर्टन कलेक्शन के ऊपर वीडियो शेयर किया था, लेकिन वो वीडियो में बहुत ज़्यादा एडिटिंग प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से वो वीडियो अच्छा नहीं बन पाया था, या फिर ये कहूँ कि समझ से थोड़ा सा बाहर था। तो सोचा कि आज आपके साथ में शेयर करूँ ये वीडियो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे बैक साइड में लगे हैं कुछ कर्टन। तो ये कर्टन के बारे में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है, तो मैं आपको कर्टन चूज़ करने में हेल्प करने के लिए कम से कम 17 से ज़्यादा टिप्स और आइडियाज़ बताऊंगी, जिसकी वजह से आप अच्छे और सही कर्टन अपने रूम के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकें। क्या होता है, कोई भी कर्टन अगर आप लेते हैं लेकिन उसको किस जगह पर लगाने हैं, किस कलर का आपका बेडरूम है या किस कलर का आपकी दीवारें हैं, किस कलर के आप कर्टन चूज़ करें, ये सभी चीज़ें एक साथ जुड़ करके जब कॉम्बिनेशन बनाते हैं तभी हमारे कर्टन जो हैं वो अच्छे लगते हैं। मान लीजिए आपने कलर तो कोई और कर दिया और कर्टन लगा दिए कोई और, तो वो भी आ, मैच नहीं करते। कोई और से मतलब भड़कदार कलर कर दिया है और भड़कदार ही कर्टन कर दिए हैं तो वो उतना अच्छा नहीं लगता। तो इन सब चीज़ों के लिए किस तरीके से कलर कॉम्बिनेशन करें, किस तरीके से कंट्रास्ट करें, पर्दे चुनते समय हमें किस तरीके से क्या चीज़ ध्यान रखनी चाहिए, ये सारी बातें बताऊंगी। साथ ही साथ मैं आपके साथ में शेयर करूंगी कि कर्टन के जगह पर विंडो ब्लाइंड या ब्लाइंड्स जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, किस तरीके से और कहाँ पर हम लगा सकते हैं और किस किस रेंज में आपको ब्लाइंड्स भी मिल जाएंगी, अवेलेबल हो जाएंगी और कितनी यूज़फुल हैं अगर हम बेडरूम में या लिविंग एरिया में ब्लाइंड्स लगाते हैं तो। तो ये सभी क्वेश्चंस का आंसर आज के वीडियो में आप सबको मिलने वाला है। तो वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत बातें हो गई हैं, चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो मेरे पहले कर्टन है ये वाले कर्टन, जिसके ऊपर आप सबके काफ़ी कमेंट आते हैं। तो मैं आपको पहला टिप यही देना चाहूँगी कि कभी भी आप जो कर्टन ख़रीदते हैं वो हमेशा ये देख करके ख़रीदें कि आपका अगर रूम में ब्राइट कलर हो रखा है तो आप सटल कलर के Curtains का यूज़ करें, और अगर सटल कलर आपने लगा रखे हैं तो उसमें ब्राइट और सटल दोनों कलर आप यूज़ कर सकते हैं। सेकंड टिप ये है कि नेट, टिश्यू, खादी या सिल्क के कर्टन जो होते हैं वो सेल्फ डिज़ाइन में लगाएं और ज़्यादातर पार्टीशन वाली जगह पर लगाएंगे। जिस जगह को आप, आपने पार्ट्स में डिवाइड करना है अगर वहाँ पर लगाएंगे तो ये बहुत खूबसूरत लगते हैं। तीसरी टिप मेरी ये है कि जो विंडो ब्लाइंड होते हैं, विंडो ब्लाइंड या विंडो कर्टन जो होते हैं, जो मैं आपको आगे दिखाऊंगी, उनको अगर आपने कभी भी यूज़ करना है तो जैसे विंडो पर लगाएंगे, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, और विंडो ब्लाइंड को विंडो पर लगा सकते हैं, वेड़े में लगा सकते हैं या फिर बरामदा वगैरह जहाँ पर भी आपको थोड़ी सी कवरेज देनी है वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। विंडो ब्लाइंड के ऊपर मैं आगे वीडियो जो आगे आपको इसी वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। अच्छा, नेक्स्ट टिप जो है वो ये है मेरा कि कभी भी बहुत ज़्यादा छोटे कमरों में या छोटे घरों में पर्दों में लाइनिंग ना लगाएँ, जहाँ पर नेचुरल लाइट ना आती हो। तो वहाँ पर आप हमेशा एक तो सटल कलर के कर्टन लगाएँ और दूसरी चीज़ ये कि उसके अंदर आप लाइनिंग ना लगाएँ। अगला टिप है मेरा ये कि कर्टन का जो फैब्रिक होता है वो हमेशा सेम रहना चाहिए। अगर आप मिक्स एंड मैच करके कर्टन लगा रहे हैं या फिर कंट्रास्ट में लगा रहे हैं तो दोनों ही कर्टन का जो फैब्रिक है वो सेम सेम होना चाहिए। उससे क्या होता है, एक अच्छा सा लुक आपके जो विंडोज़ पर वो देता है। नेक्स्ट टिप की मैं बहुत ज़रूरी बात करूँगी कि अक्सर हम ऑनलाइन से कर्टन ख़रीदते हैं तो मेरा मानना ये है, मेरा एक्सपीरियंस भी उतना अच्छा नहीं है। हालाँकि ऑनलाइन पर भी अच्छे कर्टन मिल जाते हैं, लेकिन जब तक आप बहुत ज़्यादा सोच समझ करके कर्टन नहीं ख़रीदते हैं, आप कर्टन ना ख़रीदें, उसकी जगह आप अपनी लोकल मार्केट से ही कर्टन ख़रीदें। इसमें आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट ये मिल जाएगा कि आपको फैब्रिक का पता रहेगा, आप लुक देख सकते हैं। आजकल तो शॉप पर बहुत तरीके से लगा करके दिखाते हैं और आपको आइडिया हो जाता है उससे कि आपके घर में कर्टन लगने के बाद कैसे लगेंगे। अगला टिप मैं इसी से रिलेटेड आप सबके साथ में शेयर करूँगी, वो ये कि लाइनिंग ज़रूर लगानी चाहिए। किसी भी कर्टन में अगर आप लाइनिंग लगाते हैं तो वो कर्टन की जो शो होती है और जो फॉल होता है, जब आपने देखा होगा कर्टन हम लगाते हैं तो कर्टन में फॉल्स बहुत अच्छी आती हैं, जैसे कि आप इस वाले कर्टन्स में देख रहे हैं। तो इनमें जो होती है वो लाइनिंग की वजह से कर्टन बहुत ज़्यादा खूबसूरत फॉल देते हैं। अगर आपने लाइनिंग नहीं लगाई है तो कई बारी कर्टन उतना अच्छा फॉल नहीं देते। नेक्स्ट टिप इसी से जुड़ी हुई है कि अगर आप विदाउट लाइनिंग कोई भी कर्टन यूज़ करते हैं या ख़रीदते हैं तो उसका जो फैब्रिक होता है वो थोड़ा हैवी में यूज़ करें। अक्सर ऐसा देखा जाता है कि लाइट वेट जो कर्टन का फैब्रिक होता है वो इतना अच्छा फॉल आपके लगने के बाद में नहीं देता है, तो इस चीज़ का भी बहुत ख़ास ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताऊंगी कि जहाँ पर भी हो सके प्लेन कर्टन जो होते हैं, सेल्फ डिज़ाइन वाले कर्टन, वो लगाएंगे। जैसे कि आप ये देख सकते हैं मेरे सेल्फ डिज़ाइन में कर्टन हैं, लेकिन एक ही कलर के हैं और ये रूम को काफ़ी वाइडर लुक देते हैं, बहुत ही खूबसूरत सा लुक देते हैं। तो अगर आप सेल्फ डिज़ाइन वाले कर्टन में कभी भी जाएंगे तो वो एक तो लॉन्ग लास्टिंग रहते हैं, आउट ऑफ फैशन नहीं होते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि अगर आप प्रिंट वाले या बहुत ज़्यादा डिज़ाइन वाले, अगर आप ट्रेंडी ट्रेंड को फॉलो करते हुए चलेंगे तो आपके कर्टन कुछ टाइम के बाद में पुराने लगने लगते हैं। एक उदाहरण मैं आपको आगे दिखाऊंगी इसका। तो इस चीज़ का भी आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप अच्छा एक टिप और मैं देना चाहूँगी कि ये लाइनिंग जो होती है, जिस लाइनिंग के बारे में मैं बात कर रही थी कि कर्टन में लाइनिंग ज़रूर लगानी चाहिए, लेकिन ये ज़रूर ध्यान रखें कि लाइनिंग का जो फैब्रिक होता है उसका कलर हमेशा लाइट यूज़ करें। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी जो कर्टन के पीछे लाइनिंग है वो या तो वाइट कलर की यूज़ करें या फिर क्रीम या बेज कलर में यूज़ करें। इससे अलग कोई और डार्क कलर में अगर आप लाइनिंग लगाते हैं तो वो ब्लैकआउट तो कर ही देता है, कुछ टाइम के बाद में आपके कर्टन उतना ज़्यादा ग्रेसफुल नहीं लगते। अब जैसे कि आप मेरे ये वाले कर्टन देखेंगे, इसमें लाइनिंग नहीं है तो इन कर्टन्स में इतना ज़्यादा ग्रेस नहीं आ रहा है। और दूसरे ये कि कर्टन मैंने ये ऑनलाइन परचेज़ किए थे, ऐसा नहीं है कि कर्टन में कोई कमी है, कर्टन हमेशा ये बहुत खूबसूरत लगते हैं, बहुत ब्राइट हैं, शाइनी कर्टन हैं, बट लाइनिंग ना होने की वजह से इनका वो फॉल और वो ग्रेस नहीं आ रहा जो कि मेरे बाकी कर्टन्स में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट टिप मेरा ये है कि अगर आप कभी भी कर्टन लगाते हैं तो कर्टन की जो रॉड है वो हमेशा विंडो पैनल से थोड़ा सा ऊपर हाइट करके लगाएँ। उससे होता क्या है, ज़्यादातर दरवाजे जो होते हैं वो सात फीट के ऊपर ही होते हैं और अगर हम दो फीट और थोड़ा कर कर के लगाएंगे अपने कर्टन को, यानी कि नाइन फीट का कर्टन लगाएंगे, तो उससे क्या होता है, बहुत बड़ा सा इल्यूजन आता है और कमरा भी बड़ा बड़ा और खुला खुला नज़र आता है। इस चीज़ का खास ख्याल रखें जब भी आप कर्टन लगाते हैं, जो कर्टन की रॉड है उसको हमेशा हाइट पर रखें, विंडो से थोड़ा एक्स्ट्रा हाइट में। इसके अलावा एक टिप और दूंगी, रूम से मैच करते हुए कर्टन को यूज़ करना चाहते हैं तो वो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। रूम से मैच करते हुए मतलब दो तरीके से हम कर्टन लगाते हैं अपने घर में। एक तो जो हमारे रूम का कलर होता है उसी से मैच करते हुए हम कलर लगा सकते हैं, उससे रूम बड़ा बड़ा और खुला खुला लगता है। तो अगर आपके कमरे छोटे हैं तो हमेशा सेम कलर के आप कर्टन यूज़ करें और प्लेन कर्टन यूज़ करें, उसके अंदर सेल्फ डिज़ाइन ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो बीच में कुछ कर्टन मिक्स एंड मैच करके लगा सकते हैं, तो उसमें भी कलर यूज़ कर सकते हैं, वो कंट्रास्ट में कर सकते हैं। अगर आप कंट्रास्ट में यूज़ कर रहे हैं तो आप उसमें जैसे कुछ कर्टन एक वॉल के कलर के ले लिए और कुछ कलर जो हैं वो आप इस तरीके से चूज़ करें जो भी आपके रूम में एक्सेसरीज़ है या फर्नीचर है या आप बेडशीट वगैरह जो ज़्यादातर यूज़ करते हैं या आपके रूम में जिस चीज़ का ज़्यादा यूज़ है उस कलर के आप करेंगे, तो इस तरीके से कंट्रास्ट मिक्स एंड मैच करके कर सकते हैं। सेल्फ डिज़ाइन वाले कर्टन का यूज़ करें, ये तो मैंने आप ही बता दिया है, मिक्स एंड मैच करके भी कर सकते हैं। इसके अलावा एक जो ज़रूरी चीज़ ये होती है, बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर या फिर बहुत ज़्यादा बड़े बड़े फूलों वाले जो कर्टन होते हैं या प्रिंट वाले कर्टन होते हैं, उनका यूज़ बिल्कुल ना करें। वो कमरे को दबा देते हैं, कमरे की चीज़ें जो और होती हैं वो बिल्कुल दबा देते हैं। तो जैसे ही आप कमरे में एंटर करते हैं, सिर्फ कर्टन पर ही निगाह जाती है और आप बाकी जो भी डेकोरेशन की हुई होती है वो उससे दब जाती है। तो कोशिश करें कि कभी भी बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर के कर्टन या फिर बहुत ज़्यादा बड़े बड़े फूलों वाले या प्रिंट वाले कर्टन का आप यूज़ ना करें। इसके अलावा एक और टिप मैं देना चाहूँगी वो ये कि जैसे डार्क कलर होते हैं, बहुत ज़्यादा डार्कर शेड जो होते हैं, जैसे ग्रे हो गया, ब्लैक हो गया, या और भी बहुत सारे कलर ऐसे होते हैं जो काफ़ी डार्क लगते हैं, ब्राउन हो गया, इस तरह के कलर यूज़ ना करें कर्टन में। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने ब्राउन और मैरून में यूज़ किया है, लेकिन ब्राउन इसमें इतना नहीं है। अगर सोचिए पूरा ही ब्राउन कलर का होता तो रूम बिल्कुल ब्लैकआउट वाला लगता और रूम छोटा लगता। तो इसीलिए कभी भी यूज़ करें तो इस तरह के डार्कर शेड यूज़ ना करें। कोशिश करें कि आपके Curtains में शाइन बनी हुई हो, क्योंकि आप किसी भी फैब्रिक के कर्टन ले सकते हैं, सिल्क के ले सकते हैं, जैसे आप मैंने आपको बताया मैट के ले सकते हैं, लेकिन इनमें वेलवेट के भी ले सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी सी शाइन होनी चाहिए। शाइन होने से क्या होता है, जब लाइट्स आपके Curtains पर पड़ती है तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो मैट फिनिश के जो कर्टन होते हैं उससे ज़्यादा शाइन फिनिश वाले जो कर्टन होते हैं वो ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इसके अलावा अब बात कर लेते हैं विंडो ब्लाइंड की। तो विंडो ब्लाइंड के लिए जैसा ही मैंने आपको बताया कि विंडो ब्लाइंड को आप विंडो पर लगा सकते हैं, बरामदे में लगा सकते हैं, वेड़े में लगा सकते हैं, या किसी भी जगह को अगर आपने घर के बाहर आउटसाइड में जैसे पार्टीशन करना है या शेड में आर्च वगैरह पर लगाएंगे तो वो अच्छा लगता है। विंडो ब्लाइंड दो तरह की आती है, एक फैब्रिक में आती है, एक दो तरह की तो नहीं, काफ़ी सारे अब तो बहुत सारी वैरायटी आ गई है। जैसे कि मेरे घर में भी दो तरह की विंडो ब्लाइंड है। जैसे पहली वाली विंडो ब्लाइंड तो आप ये देख रहे हैं, ये मैंने रिसेंट बनवाई है, ये फैब्रिक की है, डी डेकोर का मैंने इसमें फैब्रिक यूज़ किया है। लेकिन हमेशा विंडो ब्लाइंड बनाते समय इस चीज़ का खास ख्याल रखें कि उसके पीछे अगर आपने जैसे धूप आती है या नहीं भी आती है, तभी भी विंडो ब्लाइंड के पीछे अगर आपने फैब्रिक लगवाया है यानी कि लाइनिंग लगवाई है तो आपकी विंडो ब्लाइंड ज़्यादा खूबसूरत लगेगी। उसका जो पैटर्न है वो उभर करके आएगा। जैसे कि आपने अभी देखा मेरी उस वाली विंडो ब्लाइंड में उतना उभर करके नहीं आ पा रहा है क्योंकि उसके पीछे लाइनिंग नहीं है। हाँ, नाइट के टाइम पर इसका लुक अच्छा हो जाता है, लेकिन दिन में ये उतनी खूबसूरत नहीं लगती है। तो लाइनिंग लगने से ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो नेक्स्ट आती है इस तरह की ब्लाइंड, जो कि आप किचन विंडो पर लगा सकते हैं या फिर आर्च वगैरह पर लगा सकते हैं। आउटसाइड में लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है।
इसके अलावा अगर आप इसको लिविंग एरिया में भी लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, लेकिन लिविंग एरिया में कर्टन जो होते हैं वो अलग ही ज़्यादा खूबसूरत लुक देते हैं। तो मैं तो यही कहूँगी कि ये आउटसाइड में लगा सकते हैं या किचन के ऊपर अगर आप लगाएंगे तो वो ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो आशा करती हूँ कि आपको जब भी कर्टन ख़रीदने जाएं या नए कर्टन बनवाएं तो आप इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखेंगे। जो मेरे बताए हुए टिप्स हैं, उम्मीद करती हूँ आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो आज का वीडियो इतना ही था, आशा करती हूँ पसंद आया होगा। अगर ज़रा भी कुछ भी अच्छा लगा है, किसी भी रीज़न पर अच्छा लगा है, तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं जल्दी ही मिलूंगी आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.